Well, hello there. Welcome back to another episode of Skyfactory. Okay तो या मैं थोड़ा सा लेट हो गया शायद फिर से तीन चार दिन या I guess पाँच छः दिन तो हो ही गया होगा। तो एक्चुअली मैं क्यों नहीं बना रहा था, मेरा थोड़ा सा गला भारी था एंड एक मॉब स्पॉन हो चुका है वहाँ पे, तो देखेंगे क्या है। और मैंने लास्ट के वीडियो में कुछ चीज़ें की थी, जैसे कि अपना मॉब फॉर्म बनाया था, इसे मैंने वापस से चेंज किया है क्योंकि तुम लोगों ने भाई इतना ज़्यादा बोला कि इसे जो है स्टोन का कर, स्टोन का कर, स्टोन का कर, तो मैंने फाइनली इसे स्टोन का भी कर लिया। मैं बता दूं मैंने इसके अंदर क्या क्या चेंजेस किया। सबसे पहले तो ये एक अरीना टाइप का बना दिया यहाँ पे, जिससे मॉब इससे एस्केप ना कर पाए। और इसकी जो रूफ है वो मैंने कुछ ज़्यादा ही बड़ी कर दी है क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये अभी स्पॉन नहीं हो रहे हैं, तो मैंने इसलिए रूफ काफ़ी बड़ी कर दी है। और मैंने जो है कुछ और चीज़ें भी की हैं, जैसे कि यहाँ पे जो लेयर है ये एक्चुअली में हमारे स्टोन के लेयर है और वुड के मैंने इसलिए रखे नहीं क्योंकि तुम लोगों ने काफ़ी बोला था और मेरे साथ एक्चुअली में वो चीज़ हो भी गई, दो तीन बार मेरा फार्म फट गया था, तो उस कारण से मुझे इसको स्टोन पे कन्वर्ट करना ही पड़ा। तो स्टोन पे कर लो यार, क्या ही बोल रहा है। और भी दो तीन चीज़ें की थी, जैसे कि मैजिक के रिलेटेड किया था और शीप और कुछ दो तीन चीज़ें की थी मैंने, तो उनको तो अभी रखते साइड में और मैं आज जो करने वाला हूँ वो देख लेंगे। बट उससे पहले वो मॉब डिस्पॉन हो गया भाई, नहीं यार मुझे उसे देखना था। और यहाँ पे थोड़े बहुत देख सकते हो तुम, यहाँ पे फार्म एनिमल स्पॉन हुए थे और मैंने एक्चुअली में इनको ब्रीड वगैरह करवा के भाई चिकन्स ने अंडे दे दिए भाई, बहुत सारे चिकन्स के अंडे, ओ सॉरी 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 सॉरी, तो चिकन के अंडे ले लेते हैं यहाँ पे। चिकन के अंडे भाई कभी कभी जरूरत पड़ जाते हैं, ठीक है, तो अंडे रखते हैं यहाँ पे क्योंकि मुझे वो चिकन वाला बनाना है, ठीक है। सो ये तो हो गया एंड चिकन के अंडे तो अभी रखते हैं। तो मैं इनको एक्चुअली में ब्रीड कर रहा था, अगर तुम यहाँ पे देखो मेरे पास ये सारी चीज़ें पड़ी है इनको ब्रीड करने के लिए। और एक और चीज़ भाई, मैजिक वाली चीज़ों को अभी मैं हटा के रखता हूँ क्योंकि यार ये जो पार्टिकल्स आते हैं ना ये मुझे कतई पसंद नहीं है, ठीक है, पता नहीं क्यों बस ये पसंद नहीं है यार, ये लैग करवाते हैं गेम को, मैं शेडर्स के साथ खेल नहीं पा रहा हूँ अच्छे से, बट ठीक है फिलहाल के लिए तो ऐसे ही रखते हैं इसको। तो मेरे को एक्चुअल में दो तीन चीज़ें करनी थी यहाँ पे आज, और मैंने अपना यहाँ पे lava generator sorry cobblestone generator को भी बंद कर रखा है। मैंने सारे कबल स्टोन्स को यूज़ कर लिया था आ, उसको बनाने के लिए। फिर जो जितने वगैरह बचे थे उसको भी थोड़ा बहुत जो है हमने ग्राइंड कर लिया था। ग्राइंड करने के बाद मेरे पास कुछ डायमंड, रेड स्टोन एंड ये थोड़ा बहुत सामान आ गया था। स्टैक्ड भाई, हम काफ़ी अच्छे तरीके से स्टैक्ड है, तो मुझे अभी लगता नहीं कि मुझे कुछ ज़्यादा करने की जरूरत है। बट हाँ दो तीन चीज़ें बनाऊंगा मैं। एक तो मॉब फार्म के लिए चीज़ें बनाऊंगा क्योंकि मैं यहाँ पे एफ के कर रहा था एक्चुअली में, और कर रहा था तो मुझे एफ के करने के लिए एक्चुअली यहाँ पे चढ़ के बैठना पड़ता है क्योंकि मेरा एफ के स्पॉट है भाई ये। और जब मैं यहाँ पे बैठता हूँ तभी मॉब स्पॉन होंगे ऊपर, नहीं तो वो होते नहीं है, ठीक है। और जब मैं यहाँ पे रहता हूँ तो नीचे सामान डीस्पॉन वगैरह भी हो जाता है, तो या उसको बचाने के लिए मुझे नीचे कुछ करना पड़ेगा, लाइक नीचे कुछ मुझे वॉइड होपर या ऐसा कुछ लगाना पड़ेगा जिससे ऑटोमेटिकली सारा का सारा सामान कलेक्ट हो पाए। और देखते हैं भाई कैसे करते हैं ये। मेरे को एक्चुअली में वॉइड हॉपर वगैरह बनाना पड़ेगा, उसकी रेसिपी देखते हैं कितना महंगा है वो। सो, ये है वॉइड नहीं है, ये एक्चुअल में वैक्यूम हॉपर है जिसकी रेसिपी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस मुझे ब्लेज रोड की ज़रूरत पड़ेगी जो हम ले सकते हैं एक्चुअली में। और मुझे थोड़े बहुत इन कन्वेयर बेल्ट वगैरह की ज़रूरत पड़ने वाली है जिससे मैं सामान ले पाऊँ, और एक छोटा सा स्टोरेज की ज़रूरत है, बस ख़त्म भाई, इतनी सी चीज़ें हैं, ठीक है। सो सबसे पहले तो मेरे पास है क्या, मेरे पास ब्लेज रोड वगैरह है क्या?
ये तो आ गया, अभी अपन को बनाना है एक आयन का एंड हमारे पास एक वैक्यूम होपर आ जाएगा। वैक्यूम होपर एक्चुअल में अच्छी चीज़ भी है, ठीक है। तो यहाँ पे एक वैक्यूम होपर कहाँ गया, ये रहा वैक्यूम होपर। और अब आ जाएगा हमारे पास यही चाहिए ना बस, हाँ इतनी सी चीज़ चाहिए। और यहाँ पे अगर पावर का ये सोर्स पहुँचता है तो ठीक है, नहीं तो मुझे यहाँ पे एक और पावर पावर के लिए चीज़ लगानी पड़ेगी। तो वैक्यूम होपर मैं लगाऊंगा यहाँ पे सेंटर में, क्योंकि ये सेंटर से ही सबसे अच्छा वर्क करेगा। अब होप ये सेंटर में, ओके वहाँ पे ज़ॉम्बी स्पॉन होने लग गए भाई, मैं भूल गया था वहाँ पे टॉर्चेज और है भाई। सो यहाँ पे लगेगा वैक्यूम होपर, तो होगा क्या, जितना भी सामान होगा आसपास का ये सात ब्लॉक तक एक्चुअल में पिक करता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ओके तो एक्चुअल में यहाँ पे पीछे छः ब्लॉक्स हैं जो ठीक है फिलहाल के लिए तो आएगा सभी पिक कर लेगा। उस साइड से भी सेवन ब्लॉक्स तक पिक कर सकते हो। ओ भाई देख रहे हो, ये देख रहे हो, इसने अपना रेंज बताया भाई, ये रेंज बताता भी है अपना। ये देखो ये इस ब्लॉक तक एक्चुअल में काम भी करता है। नाइस वन भाई, मुझे ये चीज़ पता नहीं थी कि ये रेंज वगैरह बताता है, बट ठीक है। ओके एक और चीज़ है कि इसके अंदर पावर नहीं मिल रही है, जहाँ तक मेरे को लग रहा है इसके अंदर पावर नहीं है। और उस पर टॉर्चेज लगाते हैं जल्दी से। पावर सोर्स एक्चुअली में मैं इधर लगाने वाला हूँ एंड यहाँ पे मैं कुछ क्या कहते हैं सोलर पैनल्स को भी लगाऊंगा, जिससे इसको पावर एक्चुअली में मिले। इसके नॉर्मल होने का कुछ फ़ायदा नहीं है, तो सोलर पैनल्स मैं देखूंगा कि इसके ऊपर लगा दूँ, ठीक है। ये लीव्स वगैरह है तो इसके ऊपर लगा सकते हो। एंड जो सोलर पैनल है वो हाफ स्लैब की तरह काम करेंगे, तो उस पर मॉब स्पॉन नहीं होंगे, जहाँ तो मुझे लगता है नहीं होंगे, बट ठीक है अगर होते भी हैं तो क्या ही फ़र्क पड़ेगा, टॉर्च वगैरह लगा देंगे, इतने दूर से तो कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है मॉब फार्म पे। मेन है कि भाई हमें सोलर पैनल बनाने के लिए चाहिए रहेंगे लैपिश, एंड लैपिश मेरे पास भाई खरीदने पड़ेंगे मुझे यहाँ से, क्योंकि मेरे पास लैपिश है ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं है लैपिश। तो लैपिश कितने का लैपिश मिलता ही नहीं है भाई इधर। बहुत सही, बहुत सही भाई, बहुत सही लैपिश और नहीं मिलता है, मिलता है, मिलता है, मिलता है, मिलता है हमें चार कॉइन के बदले में। रुको, तो जिसकी मैंने बात की थी भाई ये ही मॉब है जो वुड को एक्चुअल में जला देता है। मुझे नहीं पता क्यों, ये इन्फर्नो है एक्चुअली में, वो Furnace वाले कुछ सिस्टम है इसके। और जैसे ये किसी भी ब्लॉक पे चलता है जो आग को ले सकते हैं वो उनको जला देता है भाई, लीव्स को भी जला देता है ये बंदा। तो इसको लीफ से भी दूर ही लगना पड़ेगा। एंड ये मरता क्यों नहीं है भाई, ऊपर से गिरने के बाद भी नहीं मरता ये बंदा। देखो यार मैं कितना, मेरे कितनी डैमेज दे रहा हूँ फिर भी नहीं मर रहा भाई, बहुत सही, मर गया। ओके तो मरने के बाद इसने कुछ वो ग्रीन लीफ दिया, उसे ज़रूरत है मुझे उसकी, एक्चुअली में रखेंगे उसको, टेंशन मत लो। तो अभी थोड़ी देर में ये वर्क करने लग जाएगा और जैसे ही वर्क करेगा एक्चुअल में ये लीफ ले लेते हैं। लीफ की एक्चुअल में ज़रूरत पड़ेगी तुम्हें, क्योंकि इसके अंदर कुछ एक चीज़ बनती है लीफ से, मुझे पता नहीं एक्चुअल में क्या बनता है, बट कुछ बनता है, मैंने देखा है ऐसा कुछ तो बनता है, ठीक है। ओके तो ये एक्चुअल में उठा रहा है बट वो कुछ ज़्यादा ही दूर है, तो सात ब्लॉक के हिसाब से इधर कहीं फेंकूंगा तो वो उठा लेगा, बट वो कुछ ज़्यादा दूर फेंक दिया मैंने, तो इसका तो उठा लेगा। ये देखो आ गया ना इधर। सो बस ये चीज़ है इसमें। तो इसका क्या रहेगा, अपन को इसी का यूज़ करना है और फिर मैं यहाँ से जो भी सामान होगा वो भेज दूंगा अपने इधर वाले। मेरे को लगता है मैं इसको नीचे कर देता हूँ गाइस, वो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। बस इस ब्लॉक से थोड़ा सा नीचे ये काम हो जाएगा, अगर हो जाता है तो अच्छी बात है। मैं करके देखता हूँ एक बार, ट्राई करता हूँ, क्या पता हो जाए। हेलो और मैंने एक और चीज़ सीखी कि मुझे लगता है कि मुझे ये लीव्स को हटा के इसे कबलस्टोन का करना पड़ेगा। भाई यार उन्होंने इन्फर्नो ने एक्चुअल में ये पूरा जला दिया एंड ये फार्म कितना अच्छा वर्क कैसे करने लग गया भाई एकदम से, मुझे नहीं पता कैसे बट ये वर्क कर रहा है और मुझे मेरे को क्या ही है भाई, वर्क कर रहा है मुझे क्या ही है, ठीक है। सो ये फार्म देख सकते हो यहाँ पे कन्वेयर बेल्ट से इस चीज़ें इसके अंदर आ रही हैं और यहाँ पे सामान आ भी रहा है भाई, देखो एकदम मस्त सामान आ रहा है इधर। और मेरे को जहाँ तक लगता है कि ये जो ये लीव्स हैं यहाँ तक लीव्स को मैं यहाँ पे कबलस्टोन के अंदर चेंज कर दूंगा जिससे ये जले ना। देखो यार यहाँ पे भी है तो इसको भी चेंज कर दूंगा यार कबलस्टोन में, क्योंकि भाई अगर ये जल गई तो सब खत्म। और यहाँ पे हमारा वॉइड माइन, वो वैक्यूम होपर, वॉइड माइन यानी वैक्यूम होपर, देन यहाँ से आता है कन्वेयर बेल्ट की लाइन जो आती है हमारी होपर पे एंड होपर से ये सीधा कनेक्टेड है और वहां पे हमारे पावर सोर्सेज है। तो कुछ भी लाइक समझ रहे हो एकदम नॉर्मल है, सिंपल भाई, सिंपल कतई सिंपल चीजें रखी है मैंने। और ये मर रहे हैं भाई, क्या स्मूथ मजा आ गया देख के। One more thing to work on is food. मेरा फूड एक्चुअली में बहुत गंदी बजी पड़ी है मेरे फूड की। तो फूड एक्चुअली मेरे पास है तो है, देखो पोटैटोज मैंने वहाँ पे उगा रखे हैं। बस मेन है कि पोटैटोज को स्मेल्ट करने में बहुत टाइम लगता है। मैंने यहाँ से अभी पोटैटोज निकालते ही देखो, अब इनको स्मेल्ट करने में टाइम क्यों लगता है भाई? Furnace एक है, अगर मैं बहुत सारे Furnace लगाऊंगा तो और टाइम लगेगा। तो मेरे को लग रहा है कि मैं एक Furnace सिस्टम बना लूँ, छोटा सा Furnace सिस्टम जिसमें हॉपर वगैरह का सिस्टम रखूँ मैं और ऑटोमेटिकली मैं चीज़ें डालूँ एंड चीज़ें निकले भाई उसके अंदर से, ठीक है। और वो बनाने के लिए मुझे ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा क्योंकि मैं आयरन पड़ा हुआ है मेरे पास, एक्चुअल में सारी चीज़ें पड़ी हैं। कोल भी है भाई मेरे पास, देखो कोल भी है। और अगर जरूरत पड़ी तो मैं लावा बकेट्स का यूज़ करूंगा। और लावा बनाने के लिए वो देख तो भाई उधर पूरा जुगाड़ है लावा बनाने का, या मैं कर सकता हूँ भाई वो चीज़ भी कर सकता हूँ। एंड मुझे एक और चीज़ करनी थी यार, ये plant वाला बनाया था ना हमने, तो यहाँ से मुझे ऑब्सीडियन का चाहिए, ओबी ओबी ओ गाइस मुझे ये चाहिए ऑब्सीडियन सीड, मुझे नहीं पता क्यों बट मुझे ये चाहिए चाहिए क्योंकि यार देखो ऑब्सीडियन माइन करना काफ़ी मुश्किल है और जब तुम स्काई ब्लॉक में हो या Skyfactory में हो तो वो और मुश्किल चीज़ हो जाती है, ठीक है। जब मैं ये लूँगा उसके साथ मैं यहाँ पे डायमंड ब्लॉक का भी ले लूँगा, ठीक है, उसकी भी जरूरत पड़ सकती है। बट मेन है मेरा और रहेगा कि मैं यहाँ पे बना लूँ ऑब्सीडियन वाला। तो ऑब्सीडियन वाले को बनाने के लिए हमें चाहिए डायमंड का, डायमंड के लिए चाहिए लैपिश का है लैपिश कबलस्टोन का बनाते हैं, उसके बाद आयरन गोल्ड अपग्रेड करते रहेंगे। यहाँ पे आ गया कबल, तो आ गया कोल के बाद आया आयरन का और द लास्ट हमारे पास आ गया डायमंड का। अब डायमंड के बाद आएगा ऑब्सीडियन का। तो ऑब्सीडियन के लिए सबसे पहले मुझे ऑब्सीडियन खरीदना पड़ेगा। नाइस वन, ऑब्सीडियन खरीदें कहाँ से? तो एक्चुअल में इसमें मिलता है ऑब्सीडियन, जहाँ तक मुझे लगता है, जहाँ तक मुझे लगता है, प्लीज़ मिलता हो प्लीज़। ओके मिलता है भाई, साफ साफ मिलता है। कितने सोलह कॉइन्स पे मिलता है, बट मेरे कॉइन्स खत्म हो गए फिलहाल के लिए। तो क्या करते हैं, थोड़े से डायमंड बेच के जल्दी से सिक्सटी फोर का कॉइन ले लेते हैं एक, एक। ओके तो फाइनली मेरे पास ऑब्सीडियन का आ गया भाई, कितनी मेहनत करवाता है ये सीड। तो अगर ये तुम काफ़ी बल्क में बनाओगे ना तभी मज़ा आए, क्योंकि एक आधे में नहीं मज़ा आएगा तुम्हें। लाइक एक आधा उगेगा कहाँ से, और सीड डुप्लीकेट ही नहीं हो रही इसके अंदर। ये लगा तो दिया मैंने सीड इसको, अब इसको बोन मिल कर लेते हैं एक बारी, क्योंकि डुप्लीकेट हो ही नहीं रही भाई। देखो ओके यहाँ पे किया मैंने, देखो एक ही ऑब्सीडियन की सीड आ जा रही है, दो दो ऑब्सीडियन तो दो तीन मिल रहे हैं मुझे। ये ऑब्सीडियन को हटाओ, रुको ऑब्सीडियन को ना इधर फेंकते हैं, एक बार चेक करते हैं मुझे एक स्ट्राइक में कितने ऑब्सीडियन मिलते हैं यहाँ पे। सो एक फेंका एंड मुझे यहाँ पे कितने तीन ऑब्सीडियन मिलते हैं भाई। एक्चुअली में एक स्ट्राइक से तीन ऑब्सीडियन एंड सीड एक ही मिलती है वापस से।
लाइक ये ये थोड़ा सा अनफेयर टाइप का है भाई। सीड को भी डुप्लीकेट होना चाहिए था, क्योंकि अगर सीड डुप्लीकेट होगी तो लाइक तुम ऑटोमेटिक सिस्टम कर सकते हो इसका। ठीक है, कोई बात नहीं। एक और चीज़ आती है इसके अंदर बोन मील जो भी आता है उगाने के लिए इसको अच्छे से ऑटोमेटिक उगता भी रहेगा और एक हार्वेस्ट करने के लिए भी आता है तो ऑटोमेटिकली हार्वेस्ट भी होता रहेगा, ठीक है। बट यार अभी तो देखो ये सारी चीज़ें ना बहुत ज़्यादा टाइम लेने वाली है, ठीक है। इनको एक एक करके बनाने में मज़ा नहीं आएगा। तो जब अपन बहुत सारा एक साथ बनाएंगे ना तब दिखाऊंगा मैं तुम्हें, क्योंकि अभी तो बिल्कुल मेरे पास सामान नहीं है इतना ज़्यादा। ग्राइंड करेंगे बैठ के और फिर देखते हैं अगर मेरे पास होता है सामान तो बनाएंगे बैठ के। Hello, is it done? Yes finally. Oh yeah, it take me quite time actually में। और मेरे को लगता है मैंने एक होपर गलत लगा दिया यहाँ पे, कोई बात नहीं, उसको हटा देते जल्दी से। ओके, तो एक्चुअली में ये सिस्टम बन गया। अभी ये कुछ ज़्यादा कुछ एडवांस सिस्टम नहीं है, छोटा मोटा सिस्टम है जिसके अंदर मेरा होपर का आ गया, मेरा होपर, ओ होपर मेरा एक्चुअली में इधर आ गया क्या? नहीं आया। ओके, जो भी है यार, होपर आएगा इसी के अंदर फंस गया होगा कहीं ना कहीं, इसको देखना पड़ेगा मुझे। बट ये सिस्टम वर्क कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे मैं कोल डाल सकता हूँ, यहाँ से कोल आएगा एंड हमारा गुड स्टफ यहाँ से जाएगा जो स्मेल्ट होके वापस से यहाँ पे आ जाएगा। और एक्सपी सिस्टम भी बनाऊंगा, जैसे कि यहाँ पे लीवर वगैरह लगा दूंगा जिससे ये एक्सपी को ब्लॉक कर दे और मुझे एक साथ ही एक्सपी मिले। और यहाँ पे थोड़ा सा ब्रिक के स्टाइल का कुछ करेंगे यार। अभी मेरा टाइम एक्चुअल में ख़त्म हुआ है रिकॉर्डिंग का, क्योंकि भाई काफ़ी टाइम ले लेता है यार ये चीज़ें, ठीक है। तो इसको मैं जल्दी से कर दे करना है, रहने दो अभी के लिए, रहने देते हैं, ठीक है। सो अभी के लिए तो अपन दो थोड़ा बहुत कोल है वो डाल के एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि एक्चुअल में वर्क कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है ये। ओके, तो ये देख सकते हो काम कर रहा है, बट इसको मुझे थोड़ा सा आगे करना पड़ेगा। जैसे ये वाला मुझे यहाँ पे लाना पड़ेगा, क्योंकि ये जैसे यहाँ पे कलेक्ट कर रहा है ये सेम टू सेम इसमें दे दे रहा है, तो मुझे थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे और वहाँ से भी एक निकाल के ना यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। देखेंगे इसका करेंगे करेंगे, बट ये वर्क कर रहा है वो काफ़ी अच्छी चीज़ है और स्मेल्ट हो रहा है। ओके या देख सकते हो भाई सुपर फास्ट स्मेल्टिंग भी काम कर रहा है, तो ऑलमोस्ट ये काम कर रहा है, बट थोड़े बहुत चेंजेस के साथ ये और इम्प्रूव हो सकता है। बाकी तो ये देखो यार एकदम परफेक्टली वर्क करेगा हमारे पास। वेल गाइस, आज के लिए इतना टाइम था मेरे पास। ओके, तो आई होप तुम्हें मजा आएगा वीडियो में, और अगर तुमने और भी इसके एपिसोड नहीं देखे तो link would be in description में पूरी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, वो चेक कर लेना। और जाके मेरे चैनल को अभी के अभी Subscribe कर लो अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई है तो, तो तुम जाके मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। वीडियो को लाइक कर देना अगर तुम्हें अच्छी लगी हो, और हम मिलेंगे फिर किसी और दिन किसी और फाड़ू एपिसोड के साथ। तब तक के लिए बाय बाय बॉयज।
でもじゃない。ちちちちもしもしもピンチが来てちもしがいてちちちモチベーション上げ見てるって見守ってるだけ。みんなどんな問題なんだいそんなもんタフに OK。ちもしは公平だしでも苦しいな感じちもしあっちこっち毎日荒れる。